ये कहना था कि जब मिलिएगा तो पूछेगा कि shivani lakhera के बारे में पूछेगा किस तरीके से आपके रिश्ते की शुरुआत हुई।
जो हमेशा यही सवाल करते थे कि संजू भाई आपकी लाइफ में कोई है, संजू भाई आप कब किसी को इंगेज कर रहे हैं अपने साथ। मेरे दिल से भी उनके लिए रिस्पेक्ट निकली और तो उन्होंने मेरी क्वालिटी को यही आजमाया कि मैं एक एक बड़ा पॉपुलर फिगर होने के साथ साथ मैं उनको इतना एडमायर कर रहा हूँ, उनकी भी इतनी इज्जत कर रहा हूँ। तो
हाल ही में आपका प्यारी निर्मला सॉन्ग रिलीज हुआ जिसे दर्शकों से काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स मिल रहा है।
दिल्ली ले जालू तो घुमोलू, ये ये काफ़ी लोगों ने अपने आप को कनेक्ट किया।
हाँ हाँ हाँ।
गाना हिट होगा, सुपर हिट होगा या फ्लॉप होगा, ये ये हमारा जोन नहीं है, ये हमारी किस्मत है, उनकी किस्मत है।
वो तो हम्म, हम्म, बिल्कुल।
काम अच्छा होना चाहिए, वो हम हमेशा करने की कोशिश करते हैं। तो
हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hillywood News शो में। आपके साथ मैं हूं आरती। आज मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं उत्तराखंड के वो अभिनेता जिन्होंने गजेंद्र राणा के आइकॉनिक सॉन्ग बबली तेरो मोबाइल से घर घर में अपनी जगह बनाई। अपने सुपर्ब एक्टिंग स्किल से आप सभी के दिलों पर राज करने वाले उत्तराखंड के मशहूर अभिनेता the one and only Sanjay Silodi. सबसे पहले तो संजू सिलोड़ी जी, स्वागत है आपका Hillywood News शो में। और
और मैं Hillywood News को बहुत सारी शुभकामनाएं देता हूं और मैं ये बोलना चाहूँगा कि तहे दिल से आपका शुक्रिया कि आपने मुझे अपने शो में बुलाया।
हम्म
बहुत सारे लोग हमारे बारे में जानना चाहते हैं और आपके माध्यम से ही लोग जान पाएंगे, तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
ओके, बातचीत आगे बढ़ाने से पहले मैं आपको हाल ही में हुई आपकी एंगेजमेंट के लिए कॉन्ग्रेचुलेशन करना चाहूँगी।
जी।
फाइनली वो दिन आया जिसका आपके फैंस को बेसब्री से इंतजार था।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद। देखिए, सभी लोग हमेशा मुझसे यही सवाल करते थे आ, कि आपके आ, कौन से वीडियोज़ आने वाले हैं, कौन से फिल्म्स आने वाली हैं, लेकिन अधिकतर एक फ़ैन कम्युनिटी एक इस कैटेगरी के भी थे जो हमेशा यही सवाल करते थे कि संजू भाई आपकी लाइफ में कोई है, संजू भाई आप कब किसी को इंगेज कर रहे हैं अपने साथ। तो भगवान को शायद दो हज़ार
बाईस जी।
बाईस मंजूर था इस चीज़ के लिए और मैं मैं खुश हूँ कि कोई नहीं, चीज़ें देर हुई लेकिन बहुत अच्छी जगह हुई।
हम्म <laughs>
मैं मैं बहुत खुश हूँ।
नहीं, अगर मैं बताऊं तो मैंने आपका इंटरव्यू का अपडेट जब सोशल मीडिया पर डाला था तो अमूमन लोगों का ये कहना था कि जब मिलिएगा तो पूछेगा कि shivani lakhera के बारे में पूछेगा किस तरीके से आपके रिश्ते की शुरुआत हुई, तो उन्हीं के क्वेश्चंस को मैं रखते हुए आपसे पूछूंगी कि किस तरीके से आपके रिश्ते की शुरुआत हुई और कब आपको लगा कि she is perfect.
जी। देखिए, वैसे तो ये बहुत अंदर की बातें हैं आ, लेकिन आ, ठीक है, फैंस मेरे बारे में जानना चाहते हैं, शिवानी के बारे में जानना चाहते हैं।
<laughs> हम्म, बिल्कुल।
देखिए, झूठ तो नहीं बोलूँगा, कहीं ना कहीं हम लोग सोशल साइट्स पर मिले और सोशल साइट्स पर मेरे बहुत सारे फ़ैन हैं।
हम्म हम्म
मैंने एक रील बनाई थी, एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने ये ज़िक्र किया था कि मैं आ, मैं केदारनाथ घूमना चाहता हूँ, मैं केदारनाथ जाना चाहता हूँ और ये मेरा दूसरा सपना है।
हम्म।
पर मेरा पहला सपना यही है कि काश मेरी एक खूबसूरत सी लड़की गर्लफ्रेंड होती। तो मैंने उसको एक एज अ जोक,
ये आपके साथ साथ आपके फैंस का भी ये सपना हो चुका था।
हाँ, ये ये मैंने जोक रिप्रेजेंट किया था। तो सभी लोग हमारी रील्स पे कमेंट करते हैं। तो shivani lakhera जो थी, उन्होंने उस रील पे एक ऐसा कमेंट किया जिससे मुझे ऐसा लगा कि बहुत अलग सा लगा मुझे।
ओके।
उन्होंने लिखा कि सर मैं भी केदारनाथ घूमना चाहती हूँ आपके साथ, लेकिन गर्लफ्रेंड बन के नहीं।
हम्म। ओके।
तो मुझे बहुत अजीब सा लगा वो कमेंट और मैं उनकी प्रोफाइल पे गया और मैंने उनको कुछ अलग अंदाज में बोला कि ये आपने क्या लिखा है, मुझे कुछ समझ नहीं आया, ऐसा क्यों लिखा आपने, आप क्या चाहती हैं?
हम्म, हम्म। कई बार क्लिक हो जाती हैं चीज़ें की नो।
हाँ, और इत्तिफाक देखिए, ये बहुत बड़ा आ, मतलब मैं बोलूँगा इत्तिफाक था कि उन्होंने कमेंट किया और नोटिफिकेशन आया और मेरे हाथ में मोबाइल था और मैंने इमीडिएट उस कमेंट को देखा और मैंने प्रोफाइल में जाके चेक किया।
हम्म।
तो मैंने शिकायत करी कि आप ऐसा क्यों लिख रहे हैं। तो उन्होंने बोला कि सर अगर आपको बुरा लगा तो सॉरी सर, लेकिन मैं, हाँ मैं और मेरी पूरी फैमिली आपको बहुत पसंद करती है, आपके काम को बहुत पसंद करते हैं।
हम्म।
मेरे दिल से आवाज़ आई, मैंने लिख दिया, क्योंकि मैं भी भोलेनाथ की बहुत बड़ी प्रशंसक हूँ, फ़ैन हूँ, डिवोटी हूँ और मैं आपकी भी बहुत बड़ी फ़ैन हूँ, तो इसलिए मैंने लिख दिया अगर आपको बुरा लगा तो सॉरी।
हम्म, हम्म।
मैंने कहा बुरा नहीं, मैंने कहा आप ओपन, आपने ऐसी बात लिखी तो आप इसके पीछे मतलब क्या था? तो उन्होंने बोला कि मैं आपको पसंद करती हूँ।
हम्म। ओके।
लेकिन बात यहीं से शुरू हुई तो थी, लेकिन उसके बावजूद भी मैंने उनको अपने बारे में सब कुछ बताया कि मैं इस प्रोफाइल से हूँ, ऐसा वैसा।
हम्म। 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 वो तो I think definitely वो जानते ही होंगे।
तो बिल्कुल वो जानते थे, लेकिन बहुत सारी अंदर की बातें थी जो बतानी होती हैं। तो मुझे ऐसा लगा कि शिवानी की सबसे बड़ी खासियत ये थी उस टाइम पर कि उन्होंने डायरेक्ट मेरी बात अपनी मम्मी जी से करवाई और वीडियो कॉल में मेरी मुलाकात जो है उनकी मम्मी जी से हुई और शिवानी ने ज़्यादा बात नहीं करी मुझसे वीडियो कॉल में, मम्मी जी ने करी और उन्होंने बहुत अच्छा माना मुझे।
हम्म, हम्म। ओके। हम्म।
वो चेक करना चाहते थे कि कैसा है लड़का बातचीत का, या फिर कहीं कोई फेक आईडी से बात तो नहीं कर रहा है, संजू सिलोड़ी ही है कोई और। तो उन्होंने मुझसे, मुझे अगर मैं बोलूँ इन ओवरऑल कि मुझे पहली बार लाइफ में एक ऐसी लड़की मिली जिसने डायरेक्ट अपनी मम्मी जी से बात कराई और सीधा शादी की बात कराई।
हम्म। ओके।
आ, इसमें ऐसा कुछ नहीं था कि हमें किसी तरीके के कोई रिलेशनशिप में कुछ टाइम बिताना था, सीधा शादी की बात थी।
हम्म, हम्म, हम्म।
क्योंकि आ, कुछ आ, लोग इस दुनिया में ऐसे होते हैं जिनको जिनको बहुत डिसेंट लड़के चाहिए होते हैं। I hope मैं उस डिसेंट कैटेगरी में आता था उनकी नज़र में, तो उन्होंने मुझे उन्होंने मुझे चूज़ किया और उसके बाद धीरे धीरे बात आगे बढ़ी। तो मुझे एहसास हुआ कि मेरे प्रोफेशन की मेरी जो शिवानी है वो बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट करती हैं और मुझे लगा कि मैंने इतने साल इतने लोगों का दिल जीता है, उसमें से एक शिवानी भी हैं।
हम्म। ओके।
लेकिन शिवानी ने जो मुझे एडमायर किया और मुझे समझा, मेरे प्रोफाइल को समझा, मुझे ऐसा लगा कि हाँ यही वो लड़की है जिसके संग मुझे जुड़ना चाहिए।
हम्म।
और ये मौका भोलेनाथ भगवान ने, केदारनाथ भगवान ने खुद दिया है। देखिए, मैं भगवान के ऊपर वीडियो रील बना रहा था और वो भी उन्हीं भगवान की भक्त थी और उन और उन्होंने वहीं पे कमेंट किया।
अब भगवान के then हो गए।
हो सकता था वो कमेंट करती हैं और वो मेरी नोटिफिकेशन में नहीं आता, मुझे नहीं दिखता, मैं उसको नोटिस नहीं करता क्योंकि बहुत सारे लोग कमेंट करते हैं।
हम्म हम्म हम्म। हम्म
लेकिन शायद भगवान की इच्छा थी कि मैं उस कमेंट को नोटिस करूं, उसके बाद उनसे बात करूं।
हम्म
और फिर दो तीन महीने की बातचीत के बाद मुझे लगा कि ये फैमिली बहुत ही डिसेंट लोग हैं, बहुत ही अच्छे लोग हैं।
हम्म।
और सबसे बड़ी प्लान, शादी का प्लान तो डिसाइड हो चुका है चौदह अप्रैल 2023 डेट, हाँ चौदह अप्रैल बैसाखी के दिन के आसपास तो ये सब चीज़ें डिसाइड हुई।
शादी का क्या फिर प्लान आपका? ओके, ये रिवील्ड हो चुकी है अब डेट।
लेकिन देखिए, जब चीज़ों ने होना होता है तो बहुत जल्दी होती हैं, वरना एक साल, दो साल, तीन साल भी में भी कुछ नहीं हो पाता।
इंस्टेंट हो जाती है ये। हम्म।
तो मुझे लगा कि ये भगवान का अंदेशा है कि राइट, ये भगवान के थ्रू कोई मैसेज आया और मुझे लगा कि दिल से आवाज़ आई, मुझे यहाँ पे आगे बढ़ना चाहिए।
हाँ बिल्कुल।
मैं आगे बढ़ा और फाइनली मुझे ऐसा लगता है कि मुझे एक अच्छी फैमिली मिली है, जहाँ पर जो मेरी होने वाली वाइफ हैं शिवानी, वो भी बहुत खूबसूरत हैं, पढ़ी लिखी हैं, बहुत समझदार हैं, मेरी बहुत रिस्पेक्ट करती हैं।
ओके। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। हम्म।
देखिए, मैं आपको एक एक बहुत फैक्ट बताना चाहूँगा आरती।
जी।
कहते हैं कि लड़कियों को प्यार अच्छा लगता है कि प्यार करें उनको कोई। मैं मानता हूँ प्यार करने के साथ साथ अगर कोई लड़का उनकी इज्जत करता है ना, तो लड़कियाँ उस लड़के को ज़्यादा एडमायर करती हैं, उसको ज़्यादा एक्सेप्ट करती हैं।
बिल्कुल। हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म।
और शिवानी ने जब मुझे इतना रिस्पेक्ट दिया, मुझे लगा कि यार ये वो लड़की है जिसमें कुछ मुझे दम लग रहा है, तो मेरे दिल से भी उनके लिए रिस्पेक्ट निकली। और तो उन्होंने मेरी क्वालिटी को यही आजमाया कि मैं एक एक बड़ा पॉपुलर फिगर होने के साथ साथ मैं उनको इतना एडमायर कर रहा हूँ, उनकी भी इतनी इज्जत कर रहा हूँ, तो उनको वो चीज़ सबसे अच्छी लगी उनकी फैमिली को।
हम्म हम्म।
तो उन्होंने बोला कि नहीं, हमें ऐसे ही लोगों के साथ जुड़ना था जो कि चीज़ों को समझते हों, फैमिली वैल्यूज़ करते हों।
ओके ओके।
जी
तो जब ये जो है ये बात जब रिवील्ड हुई थी तो काफ़ी सारे न्यूज़ पोर्टल समेत कई लोगों ने इसके मतलब शेयर किया था, तो उस टाइम पे आपका क्या कुछ रिएक्शन था?
जी। देखिए, मेरा रिएक्शन तो ऐसा कुछ खास नहीं था, लेकिन जी हाँ, शिवानी को बहुत खुशी हुई।
उत्तराखंड म्यूजिक इंडस्ट्री के आर्टिस्टों को लेके ये कम, बेहद कम देखा जाता है कि इस हद तक कोई चीज़ें रिवील्ड हो, शेयर हो।
हाँ, देखिए, काफ़ी लोग मेरी शादी को लेके बड़े एक्साइटेड थे कि कब करेगा संजू सिलोड़ी शादी, कब होगी।
बिल्कुल।
तो जब शिवानी मेरे संग ज्वाइन किया तो मतलब शिवानी की फैमिली को बहुत ज़्यादा अच्छा लगा कि शिवानी को बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। शिवानी का हमेशा से मानना है कि अच्छा, इत्तेफाक ये है कि शिवानी ये मानती हैं कि वो बहुत लकी हैं कि मैं उनको मिला,
डेफिनेटली लकी है शिवानी।
और अगर सच बताऊं तो मैं ये बोलता हूं कि मैं बहुत लकी हूं कि मुझे शिवानी मिली। मैं ये तीन से चार महीने में बात बोल रहा हूँ, हो सकता है मैं जल्दी कर रहा हूँ इस बात को बोलने में, लेकिन हमें इतना एक्सपीरियंस है कि हम लोग पब्लिक डीलिंग करते करते लोगों को इतने तो समझ चुके हैं कि कौन किस हद तक जाकर आर्टिफिशियल बिहेव कर सकता है।
नहीं, आप
तीन से चार महीने में मुझे नहीं लगता कि कोई लड़की आर्टिफिशियल बिहेव करके मुझे मेरा मन जीत सकती है। मुझे उसका नेचुरल शेड नज़र आया, तो मुझे लगता है कि उनको लगता है कि मैं उनके लिए वो बहुत लकी हैं कि मैं उनको मिला, और मुझे लगता है कि शिवानी मुझे मिली, मैं बहुत लकी हूँ।
ओके, नहीं आप काफ़ी मतलब थोड़ा चूजी टाइप के भी मुझे लगे रिलेशनशिप को लेके, तो I think अगर आपको लगा तो डेफिनेटली वो परफेक्ट होंगे।
बिल्कुल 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 बिल्कुल।
ओके, तो आपके अब वर्क फ्रेंड की तरफ चलते हैं।
जी।
जैसा कि मैंने शुरुआत में जिक्र किया, बबली तेरे मोबाइल से आपने अपनी जर्नी को स्टार्ट किया था। 2006 में ये सॉन्ग रिलीज़ हुआ था, जिसके बाद से आपने अपनी जर्नी को स्टार्ट किया था।
जी।
तो तब से अब तक की इस जर्नी को आप किस तरीके से देखते हैं या फिर किस तरीके से इस जर्नी का आप आंकलन करते हैं?
देखिए, जब मैं इस लाइन में एंट्री कर रहा था तो सच बोलूँ तो टारगेट ये था कि कुछ अच्छा सा सीखूं और उसके बाद मुंबई की तरफ रुख कर लूँ।
जी।
लेकिन आ, मुझे ढाई से तीन साल लगे बबली तेरा मोबाइल तक उस जर्नी को कंप्लीट करने में।
हम्म।
और जब बबली तेरा मोबाइल सॉन्ग मार्केट में आया गजेंद्र राणा बड़े भाई का, तो लोगों ने बहुत एडमायर किया, बहुत पसंद किया। वो उत्तराखंड का बहुत बड़ा माइलस्टोन वीडियो सॉन्ग साबित हुआ और हर मैरिज में, हर फंक्शन में वो बजता था।
हम्म।
इवन हरियाणवी शादियों में और मुंबई में भी जहाँ मराठी लोगों के फंक्शन होते थे वहाँ पर भी बबली तेरा मोबाइल बहुत बजता था।
हाँ, बिल्कुल। हम्म।
तो वहाँ से मुझे ऐसा लगा कि मुझे लोगों ने प्यार करना शुरू किया, आप सभी दर्शकों ने मुझे बहुत ज़्यादा प्यार दिया है। तो मेरे मन में एक स्पार्क हुआ कि नहीं, मुझे इस चिंगारी को आग में बदलना है। मतलब मुझे ऐसा लगा कि नहीं, ये प्यार अभी थोड़ा है। It means अगर मुझे प्यार मिल रहा है तो डेफिनेटली मेरे अंदर कुछ होगा, मैंने कुछ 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 तो अच्छा किया होगा।
हम्म हम्म हम्म। हम्म।
बस उसके बाद से फिर मेरा सेकंड सुपर हिट आया नौनी भावना, फिर थर्ड आया सुतना की धोनी। उसके बाद करते करते बहुत सारे वीडियोज़ आए, लबरा छोरी, ओ साहिबा, और भी बहुत सारे वीडियोज़ हैं।
हम्म हम्म।
ऐसा नहीं है कि जिन वीडियोज़ के नाम मेरे मुंह पे आ रहे हैं वही बहुत सुपर हिट हैं या वही या या फिर वही मुझे पसंद है।
हम्म, अनगिनत।
ऐसे बहुत सारे वीडियो सॉन्ग्स हैं जो कभी-कभी जहन में नहीं आ पाते, लेकिन मैं उनका बड़ा प्रशंसक हूँ कि वो वीडियो सॉन्ग बहुत अच्छे हैं, वो ऑडियो सॉन्ग बहुत अच्छे हैं।
हम्म हम्म हम्म। हम्म। ओके।
और क्योंकि एक ही सॉन्ग से सब कुछ नहीं हो सकता, बहुत सारा कंट्रीब्यूशन चाहिए होता है, बहुत सारे हिट सॉन्ग चाहिए होते हैं आपको एक अच्छे मुकाम तक पहुंचने के लिए।
जी बिल्कुल।
तो मुझे लगता है कि भगवान ने, मैं समझता हूँ कि मैं बहुत ब्लेस्ड हूँ आरती, क्योंकि मैं भगवान का हमेशा बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ।
बिल्कुल। हम्म।
मैं ब्राह्मण फैमिली से बिलोंग करता हूँ, मैं मेरी लिविंग मंदिर की है, मेरा जन्म मंदिर के अंदर का है।
जी। हम्म। हम्म।
तो मैं समझता हूँ कि भगवान की बड़ी कृपा है मेरे ऊपर और मैंने अपने काम से बहुत प्यार किया और, और लोग भी बहुत प्यार करते हैं अपने काम से, लेकिन मेरा तरीका कुछ अलग था और मेरा जो स्टाइल था काम करने का वो थोड़ा अलग था।
हम्म हम्म।
लोगों ने उसको अप्रिशिएट किया, पसंद किया।
बिल्कुल डेफिनेटली। हम्म।
तो जो कुछ भी मिला, मैं तो इसका आरती सारा क्रेडिट अपने डायरेक्टर्स को, अपने सिंगर्स को, म्यूजिशियंस को, टेक्नीशियंस को, अपनी हीरोइंस को, अपने कोरियोग्राफर्स को, मैं सबको क्रेडिट देता हूँ, क्योंकि अकेला संजू सिलोड़ी कुछ भी नहीं है और अकेला कोई भी इंसान इस, इस इंडस्ट्री में कुछ भी नहीं है।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
चाहे वो सिंगर हो वो भी अकेले कुछ नहीं है, चाहे वो एक्टर हो वो अकेले कुछ नहीं है, क्योंकि सिंगर्स को भी प्रोड्यूसर्स की ज़रूरत पड़ती है, उनको इन्वेस्ट कौन करेगा, तो वो प्रोड्यूसर्स के बिना अधूरे हैं।
बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। हम्म।
हम प्रोड्यू-, हम सिंगर के बिना अधूरे हैं, हम प्रोड्यूसर्स के बिना अधूरे हैं, हम डायरेक्टर के बिना अधूरे हैं। हर इंसान एक दूसरे से जुड़ा हुआ है। इसीलिए मैं हमेशा अपनी सफलता का जो श्रेय है मैं सभी लोगों में बांटता हूँ, इसको अकेले अपने ऊपर नहीं लेता हूँ। और हाँ, वो बात अलग है कि हाँ, मैं जो मेरी मदर है, मैं उनको बड़ा प्यार करता था, प्यार करता हूँ, करता रहूँगा, क्योंकि मेरी लाइफ के पहली फ़ैन जो थी मेरी मदर थी।
हम्म।
उन्होंने मुझे बहुत प्यार किया, उन्होंने, हाँ, उन्होंने मतलब, मतलब उनके, उनके मुंह से सुन के अच्छा लगता था कि yes I am hero, I am an actor, मैं हीरो हूँ।
अच्छा। सपोर्टिंग रोल पे मान।
और उनको मैं कभी-कभी, अ, गोविंदा जैसा या कभी-कभी शाहरुख खान जैसा लगता था, तो वो बोलते थे। तो जब घर से सपोर्ट मिलता है आपको आरती, तो आप बहुत आगे तक जाते हैं, और जब आप, आपकी माँ का सपोर्ट मिलता है तो फिर तो आप बहुत ही आगे जाते हैं, क्योंकि आपको फिर कोई नहीं रोक सकता।
हम्म, हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल। बिल्कुल, बिल्कुल।
तो मेरी मदर, मेरे बड़े भाई सागर सिलोड़ी जी जो मेरे गॉडफादर हैं, जिन्होंने मुझे इस इंडस्ट्री में इंट्रोड्यूस कराया अपने दोस्तों से, और मेरे सारे फैंस, मेरे सारे डायरेक्टर्स, मैं सभी को श्रेय देता हूँ कि ये सारा श्रेय जो है ये आप सब लोगों का है, मेरा इसमें अकेले कुछ नहीं है।
ओके। ओके, कैसेट के ज़माने से आपने स्टार्ट किया था, then YouTube और अब ओटीटी प्लेटफॉर्म्स, तो इनके बारे में क्या कुछ कहना चाहेंगे आप?
जी। <laughs> देखिए, बहुत लंबा सफ़र है और खुशी होती है कि मैं इतने साल काम कर पाया। और <clears throat> मैं सीडीज़ में था, सीडीज़ के बाद मैं यूट्यूब में आया, यूट्यूब के बाद मैं सिनेमा हॉल्स के पर्दे पे आया, उसके बाद अब ओटीटी जो कि बिल्कुल ट्रेंडिंग चलता है, तो ओटीटी पे मेरा एक वेब सीरीज़ आया वन ऑनी करके।
बिल्कुल। सबसे पहले आई थिंक आपकी थी इस बार।
जी, एक्चुअली मैं अगर इन अदर वर्ड्स मैं उत्तराखंड का ऐसा हीरो की अगर मैं बात करूं, हीरो की बात करूं, एक्टर्स की तो नहीं, हीरो की अगर मैं बात करूं तो मैं सारे फॉर्मेट कर चुका हूं।
ओके। हम्म, हम्म। हम्म। ओके।
ओटीटी एक लास्ट फॉर्मेट था जो मेरा एक ऐसा अटेम्प्ट है जो अभी तक किसी और हीरो ने नहीं किया था, फर्स्ट मेरा गया था।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो मैं इसमें अपने आप को सौभाग्यशाली समझता हूँ कि CDs, YouTube, cinema halls, OTT, इन सब प्लेटफॉर्म्स को मैं कैरी करके यहाँ तक लेकर आया हूँ अपने आप को। और आगे भी उम्मीद है कि जब तक उत्तराखंड के लिए काम करूँगा, बेहतरीन करने की कोशिश करूँगा, जितना हो पाएगा ऊपर वाले का आशीर्वाद है, मैं आप लोगों को कभी निराश नहीं करूँगा। हाँ, वो बात अलग है कभी-कभी हल्के वीडियोस भी मार्केट में आ जाते हैं, लेकिन क्या करें, काम है, करना पड़ता है।
हाँ, वो तो। संजू जी, सोशल मीडिया का यहाँ जिक्र हुआ तो आजकल लोग सोशल मीडिया में जो भी करते हैं वैलिडेशन के लिए करते हैं, लेकिन बात ये हो जाती है आर्टिस्टों को वैलिडेशन चाहिए भी, लेकिन वो उसको लेके कहीं इनसिक्योर भी फील करते हैं।
हम्म।
देखिए, आर्टिस्ट जो होते हैं वो अपनी क्रिएटिविटी हमेशा दिखाना चाहते हैं कि उनको क्या-क्या गट्स उनके अंदर है, क्या-क्या टैलेंट उनके अंदर है।
हम्म, हम्म, हम्म।
पर मैं ये मानता हूँ कि आर्टिस्ट होना अपने आप में एक बड़ी जिम्मेदारी हो जाता है, क्योंकि कहीं ना कहीं आप जो हम फिल्म्स के माध्यम से या गानों के माध्यम से या किसी भी एक कंटेंट के माध्यम से हमेशा ये माना गया है कि सिनेमा जो होता है वो एक जीवन का आईना होता है, क्योंकि कोई भी डायरेक्टर जब कोई फिल्म बनाता है या कुछ भी मूवी क्रिएट करता है, कहीं ना कहीं उसके अंदर कुछ रियलिस्टिक फैक्ट्स होते हैं, उसके बेस पर ही वो फिल्म बनती है।
बिल्कुल, बिल्कुल। बिल्कुल, बिल्कुल। हम्म, हम्म, हम्म।
लेकिन हम लोगों की जिम्मेदारी भी बनती है। जैसे आपका सवाल था कि कोई एक्टर हैं जो पॉपुलर होना चाहते हैं या फिर लाइक पब्लिक फिगर बनना चाहते हैं, या फिर अगर हम बात करें कि जो आजकल एक ब्लू टिक और एक वेरीफाइड वेरीफाइड पर्सन हो जाते हैं, उसके लिए एफर्ट्स लगाते हैं।
हम्म, हम्म। हाँ। हम्म।
लेकिन वो चीज़ अच्छी है, आप एफर्ट्स लगाइए, लेकिन कभी-कभी जो आपने बोला कि इनसिक्योर फील करते हैं, इनसिक्योर नहीं है। देखिए, कुछ लोग तो गलत होते ही हैं, कुछ लोग तो ना चाहने वाले होते ही हैं।
हम्म।
आ, मेरे भी बहुत सारे ना चाहने वाले होंगे और एक्टर्स के भी होंगे, है ना।
डेफिनेटली वो तो हाँ आर्टिस्ट।
लेकिन कुछ तो ज़बरदस्ती की ट्रोलिंग करते हैं और कुछ लोग जो होते हैं जिनको मुद्दा चाहिए होता है, जो बाल की खाल निकाल लेते हैं।
हम्म। हाँ जी।
हमें इतना सेंसिबल होना बड़ा ज़रूरी है एक आर्टिस्ट को, खासकर जो आर्टिस्ट पका हुआ होता है, बहुत पुराना होता है, उसको सेंस बहुत अच्छे ढंग से हो जाता है कि उसको पॉपुलैरिटी भी बटोरनी है, पॉपुलर भी होना है और उसको अपनी गलत चीज़ों को सामने भी नहीं लाना है, अपनी अच्छी बातों को सामने रखना है।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म।
कोई भी ऐसा स्टेटमेंट मुंह से ना निकले।
हम्म, वो डील करना उन्हें आ जाती है इन सब चीज़ों से।
हाँ हाँ, क्योंकि नेता और अभिनेता दो ऐसी कैटेगरीज होती हैं जिनके बोलने पे बहुत ध्यान दिया जाता है, इनके बोलने पे बहुत काम होता है।
बिल्कुल, एक एक शब्द कई बार इतना ट्रोल कर देता है।
हाँ, कहीं पे भी गड़बड़ हो सकती है। तो मैं ये मानता हूँ कि आप अपने आप को प्रमोट कीजिए और सोशल साइट्स पर एक्टिव भी रहिए, लेकिन सोशल साइट्स पर किसी भी तरीके की कोई गलत स्टेटमेंट मत दीजिए और चीज़ों को प्रेजेंट करने का आपको तरीका आना चाहिए, क्योंकि सिर्फ एक्टिंग करना, डांसिंग करना ही एक एक्टर की जॉब नहीं है।
बिल्कुल। तरीका आना चाहिए, बिल्कुल। हम्म।
उसकी जॉब ये भी है कि वो अपने फैंस को कैसे टैकल कर रहा है।
हम्म।
कोई फैंस हमें बड़े ही बहुत ही बेहतरीन किस्म के मिलते हैं जो कि हमें सर आंखों पे रखते हैं।
बिल्कुल, बिल्कुल।
कुछ फैंस हमें ऐसे मिलते हैं जो सिर्फ एक सेल्फी तक सीमित होते हैं।
हम्म, हम्म।
कुछ फैंस ऐसे मिलते हैं जो जिनका सवाल सीधा ही होता है कि सर मैंने आपको फॉलो कर दिया, फॉलो बैक कर दो। <laughs> तो अलग-अलग काइंड है फैंस की, तो हमें उनको टैकल करना आना चाहिए।
<laughs>
तो मैं ये मानता हूँ जो इनसिक्योरिटी नाम की चीज़ है वो मेरे ख्याल से तो किसी एक्टर या किसी आर्टिस्ट में नहीं होनी चाहिए। उसे पता होना चाहिए जो मैं कर रहा हूँ मैं सही कर रहा हूँ।
हम्म, हम्म। आज के रीइन्वेंटेड संजय सिलोड़ी को अगर मैं देखूं तो आप अपने आप को आगे कितना अभी देखना चाहते हैं?
देखिए, मैं अपने आप को फिट रखने की पूरी कोशिश करता हूँ और उसका सबसे बड़ा कारण यही है कि सभी लोग मुझसे बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं। काफ़ी लोग मुझे एडमायर करते हैं, कॉम्प्लीमेंट देते हैं कि कि आप मतलब अच्छे दिखते हैं या फिर आप अपने आप को फिट रख रहे हैं, इतने सालों से हम आपको देख रहे हैं, हम बच्चे से बड़े हुए, आप वैसे के वैसे ही हैं।
हम्म। बिल्कुल एनर्जेटिक पर्सनालिटी आप का
ऐसा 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 कुछ नहीं है। देखिए चेंजेस तो आए हैं, ऐसी बात नहीं, हमें हमें महसूस होता है वो चेंजेस। अब वो अच्छे हैं बुरे हैं वो आप बताएंगे कि वो चेंजेस कैसे हैं, लेकिन मैं समझता हूँ कि मुझे अभी बहुत कुछ करना है। अगर मैं अभी भी बोलूँ ना, लोग मुझे बोलते हैं कि मैंने बहुत कुछ किया उत्तराखंड के लिए, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि अभी भी मैं सिक्सटी परसेंट अपना जो कैलिबर, मेरा पोटेंशियल जो है, मेरे जो गट्स हैं, जो स्किल्स हैं मेरी, मैं सिक्सटी परसेंट दिखा पाया हूँ।
बिल्कुल।
फोर्टी परसेंट अभी भी लेफ्ट हैं, अभी भी बची हुई हैं, जो मैं दिखाना चाहता हूँ फिल्मों के माध्यम से और वीडियो सॉन्ग के माध्यम से, जो कि सबसे ज़्यादा पोटेंशियल उन्हीं स्किल्स के अंदर होने वाला है जो अभी तक बची हुई है, लेकिन मुझे मौका नहीं मिल पा रहा है उन कंटेंट्स को शो करने का, क्योंकि जब तक मुझे वैसे रोल्स नहीं मिलेंगे या जैसी मुझे वैसी मूवीज़ नहीं मिलेंगी, मैं अपने आप को परफॉर्म नहीं कर पाऊँगा, अपनी स्किल्स नहीं दिखा पाऊँगा।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो मैं समझता हूँ कि जो मैंने अपने आप को डेवलप किया है, मैं चाहता हूँ अभी बहुत साल काम करना चाहता हूँ। अगर आप लोगों, सभी लोगों ने मेरा साथ दिया, मुझे प्यार दिया, और मुझे उम्मीद है आप लोग प्यार देंगे, क्योंकि मैंने बहुत, जो इंसान डेडिकेशन के संग काम करता है उसको प्यार भी ज़रूर मिलता है, और जो भगवान का हर कदम पे शुक्रिया अदा करता है, जो कि मैं हमेशा करता हूँ, तो भगवान भी देखता है कि मैं बार बार उनसे कॉम्प्लेंट नहीं कर रहा हूँ कि भगवान तुमने ऐसा क्यों कर दिया, ये मेरा गाना सुपर हिट क्यों नहीं हुआ, बहुत उम्मीद थी।
बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। हम्म।
मेरा काम अच्छा था, मेरी परफॉर्मेंस अच्छी थी, लोगों को पसंद आई, सॉन्ग कितना चला कितना नहीं चला, ये हर सॉन्ग का अपना एक स्टार्स होते हैं, अपने किस्मत होती है।
हम्म।
तो मैं समझता हूँ कि अभी उत्तराखंड के लिए मुझे काफ़ी कुछ करना है। I hope मैं कर पाऊँ और I wish कि मैं कर पाऊँ। और मुझे लगता है ऐसा कि मैं, अगर मुझे अच्छे मेकर्स ने, अच्छे डायरेक्टर्स ने मुझे फिल्म्स में कास्ट किया, अच्छे कंटेंट्स को लेकर, तो डेफिनेटली अपने आप को प्रूव करूँगा और आप सब लोगों को बड़ी खुशी होगी मेरे काम को देख के।
तो आप अपने आप को हिलीवुड इंडस्ट्री तक सीमित रखना चाहते हैं या फिर बॉलीवुड या डेली सोप वगैरह में भी?
देखिए, मैं अगर सच बोलूँ तो मैं अपने आप को बॉलीवुड फिल्म्स के लायक तो नहीं समझता हूँ, क्योंकि फिल्म्स के अंदर बहुत सारे गट्स चाहिए होते हैं। जैसा कि हम लोग देखते हैं कि आजकल की जो जनरेशन है, जो जिसमें हमारे हीरोज़ आते हैं like Varun Dhawan, Shahid Kapoor, Tiger Shroff, Hrithik Roshan, they are multi talented.
hmm.
माना कि उनके ऊपर करोड़ों रुपए खर्च किया जाता है, इसीलिए वो उतनी मेहनत कर पाते हैं, और हमारे ऊपर उतना खर्च नहीं किया जाता, इसलिए हम लोग उतना नहीं कर पाते क्योंकि हमारे पास उतने रिसोर्सेज नहीं है।
मेहनत कर पाते हैं।
लेकिन मैं फिल्म्स के लायक तो अपने आप को नहीं समझता, लेकिन हाँ डेली सोप के लायक, टीवी सीरियल्स के लायक मैं अपने आप को ज़रूर समझता हूँ। और मुझे ऐसा लगता है कि कभी भी मुझे मौका लगेगा लेकिन मैं इंडस्ट्री छोड़कर वहाँ जाकर स्ट्रगल करूँ, ऐसा मैं अभी तक तो नहीं सोच रहा हूँ, ना ही मैंने कभी सोचा है।
ओके।
मैं वर्किंग रहना चाहता हूँ, मैं हमेशा कैमरा फेस करते रहना चाहता हूँ, मैं उत्तराखंड के लिए काम करते रहना चाहता हूँ। अच्छा बुरा जो भी होगा वो भगवान <laughs> डिसाइड करेंगे, लेकिन मैं टच में रहना चाहता हूँ। जिस दिन मुझे डेली सोप का या टीवी सीरियल्स का या किसी भी कमर्शियल के लिए मुझे मौका मिलेगा आरती, तो मैं अपने आप को प्रूव करके दिखाऊंगा। मैं तो मैं ये कहना चाहूँगा कि टीवी सीरियल्स के लायक तो मैं अपने आप को समझता हूँ कि मैं वहाँ पर यूँ अपने आप को प्रूव कर दूंगा, लेकिन फिल्म्स के लिए मैं ज़्यादा बड़े बोल नहीं बोलूँगा क्योंकि उसके लिए बहुत सारी तैयारी चाहिए होती है जो कि हमारी पूरी नहीं है।
ओके, उत्तराखंड में इस बार पहली बार जो है उत्तराखंड सेलिब्रिटी क्रिकेट लीग का आगाज़ हुआ, जिसमें आपने I think बतौर मसकबीन से आपने कप्तानी की थी।
जी।
तो किस तरीके से उत्तराखंड में इसका आगाज़ और आपका किस तरीके से एक्सपीरियंस रहा था?
देखिए, अच्छा रहा। देखिए, हर हर इवेंट के, हर ऑर्गेनाइजेशन के प्रोज एंड कॉन्स होते हैं, कुछ ना कुछ उसके मेरिट्स डीमेरिट्स होते हैं, एडवांटेज डिसएडवांटेज होते हैं।
बिल्कुल।
एडवांटेज ये रहा कि काफ़ी लोगों से मिलना का मौका मिला।
पहली बार गैदरिंग हुई थी I think industry के।
पहली बार ऐसी, हाँ, पहली बार ऐसी गैदरिंग हुई जिन लोगों को हम नहीं जानते थे, जिन लोगों के सॉन्ग्स हम करते थे, जिन्होंने म्यूजिशियंस थे, जिन्होंने उस सॉन्ग में म्यूजिक दिया होगा, पर हमारी कभी मुलाकात नहीं हुई, क्योंकि म्यूजिशियन से हमारा टकराव कभी नहीं होता, कभी मुलाकात नहीं हो पाती है।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, बिल्कुल।
और लेकिन बहुत सारे लोगों से मिलना हुआ, मज़ा बहुत आया, हंसने को बहुत मिला, क्योंकि जब कोई कैच छूटती है, और हम सब नौ सिखिया प्लेयर थे लगभग लगभग, कुछ ही थे हमारे से जो टैलेंटेड थे, और कैच छूट रही है या या हम गिर जा रहे हैं भागते भागते, या कैच पकड़ते पकड़ते हम गिर जा रहे हैं, वो सब जो फ़नी मोमेंट्स थे ना, वो लाइफ में बहुत सालों बाद आए, क्योंकि मैंने भी क्रिकेट 2001 या 2002 में खेला था और उसके बाद सीधा अब 2022 में खेलने का मौका मिला।
हाँ। ओके।
लेकिन कुछ चीज़ें मुझे ऐसा लगता कि कुछ चीज़ें गलत भी हुई। गलत इसलिए हुई क्योंकि हमारा जो टूर्नामेंट था थोड़ा सा प्रोफेशनल लेवल पे चला गया। जो हम लोग फ्रेंडली खेलना चाह रहे थे, कुछ लोगों को ऐसा लगा कि शील्ड या ट्रॉफी जीतना ही मकसद रह गया है, जबकि मकसद ये था कि खेलना, और थोड़ा सा टारगेट चेंज हो गए थे, तो कुछ लोगों के आपसी मतभेद भी हुए।
बिल्कुल। हम्म।
और एज ए कैप्टन मैंने मशक बीन को आगे फॉरवर्ड किया, तो मेरी टीम मुझसे काफ़ी हद तक खुश थी, और मैं अपने आप को एक अच्छा प्लेयर तो नहीं मानता था, ना ही मानता हूँ, लेकिन मैं कैप्टनसी और जिसको लीडरशिप का नाम देते हैं वो मैं अच्छा समझता था कि मुझे पता था कि मुझे क्या करना है, और मेरी टीम ने मुझे सपोर्ट किया because मैं सीनियर था उन सभी लड़कों से, सभी एक्टर्स से, तो उन्होंने मेरी बात सुनी, मेरी बात को माना, तो जाहिर बात है कि हम फाइनल तक पहुंच पाए।
हम्म। हम्म। ओके।
फाइनल में जाने के बाद हम लोग हार गए, लेकिन मैंने उस हार को भी बड़ा एंजॉय किया because फाइनल तक पहुंचना भी अपने आप में बड़ी बात थी। और दोनों टीम के आगे फाइनलिस्ट लगा हुआ था कि क्योंकि जो फाइनल खेलती हैं टीम्स वो दोनों फाइनलिस्ट होती हैं, उसमें से एक जीतता है और एक सेकंड आता है।
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म हम्म।
तो फर्स्ट और सेकंड दोनों की अपनी एक वैल्यू होती है।
हम्म।
तो हम लोग सेकंड आए, लेकिन मैं बहुत खुश हूँ कि एक अच्छा इवेंट उत्तराखंड में ऑर्गेनाइज हुआ।
हम्म हम्म। बिल्कुल।
I hope आगे भी हो और हम पार्टिसिपेट कर पाएँ और मैं उसमें अच्छे चौके छक्के अच्छे मार पाऊँ, <laughs> कुछ अच्छा कर पाऊँ।
अगली बार जीत। हाँ बिल्कुल, राज इनके ऑर्गेनाइजर राज टाइगर द्वारा काफ़ी अच्छी जो है ये शुरुआत की गई, जो कि काफ़ी जो है काबिल तारीफ भी रही है।
हाँ हाँ बिल्कुल।
तो संजय जी, इंडस्ट्री में अब आए दिन नए नए चेहरे देखने को मिलते हैं और इन सब के बीच आप खुद को कितना सिक्योर फील करते हैं?
देखिए, सिक्योर और <clears throat> इनसिक्योर का तो मेरी लाइफ में कभी कभी सवाल उठा नहीं।
हम्म।
मैं जब इस इंडस्ट्री में आया था तो जब मेरे सामने जब सवाल उठा कि मैंने देखा कि मेरा सवाल ये था कुछ डायरेक्टर्स से कि यहाँ के सुपरस्टार्स कौन हैं, तो तब नाम काफ़ी सारे लोगों के नाम उठकर आए थे।
हम्म।
मैं नाम किसी का भी नहीं लूँगा क्योंकि किसी के नाम के आगे सुपरस्टार लगा दूंगा और किसी के नाम के आगे नहीं लगाऊंगा तो वो बुरा मान जाएंगे। लेकिन जो सुपरस्टार्स रहे होंगे वो समझ जाएंगे, वो अपने आप समझ जाएंगे। तो मैंने सबको नोटिस किया, मुझे कभी इनसिक्योरिटी उस समय भी महसूस नहीं हुई। मैंने अपना ट्रैक चेंज किया। मैं शुरू से दिल्ली में रहता था, मेरा स्टाइल अलग था, मेरा कपड़े पहनने का स्टाइल या फिर एक्टिंग करने का स्टाइल थोड़ा सा उसमें जो हमारा पहाड़ी टच होता है वो कम था, क्योंकि मेरा बॉर्न, एजुकेशन, स्कूलिंग, ग्रेजुएशन सब दिल्ली से था।
हम्म हम्म। हम्म।
मैं हमेशा देसी लोगों के बीच में ही पला बड़ा, तो मैंने उतना माहौल नहीं देखा था। तो मैं अपनी एक्टिंग स्किल्स जो मेरा दिल्ली का एक रख रखाव था मैं उसी हिसाब से कर रहा था। और जाहिर सी बात है मैंने कभी किसी को अपना कॉम्पिटिटर नहीं माना, मैं अपना काम करता रहा और अपना काम अपनी जगह बनाता रहा।
हम्म हम्म। और वो
रही बात नए कमर्स की, न्यू कमर्स की, नए बच्चों की, तो मैं मेरा कभी भी आरती किसी से कंपटीशन नहीं है।
हम्म।
मेरा सिर्फ एक कंपटीशन है, मैं अपने आप को फिट रखूं, मैं अपने आप को आ, मतलब जितना मैं हैंडसम दिख सकता हूं उतना दिखा पाऊं, और जितनी अच्छी फिल्म्स करके अपने आप अपना पोटेंशियल दिखा पाऊं मैं दिखा पाऊं।
ओके।
क्योंकि अगर मैं दूसरों के ऊपर ज़्यादा ध्यान दूंगा कि ये मेरा कॉम्पिटिटर है तो मैं वहीं अपना सारा टाइम खो दूंगा। मुझे अपना टाइम वहाँ नहीं खोकर अपनी तैयारी में लगाना है, जो कि मैं हमेशा करता हूँ। तो चाहे न्यू कमर्स आएँ चाहे ना आएँ, मेरी तरफ से सबका मोस्ट welcome है, क्योंकि टैलेंटेड दुनिया में बहुत सारे लोग हैं, बहुत सारे लोग हैं, और उनका मैं स्वागत करता हूं कि आप लोग उत्तराखंड इंडस्ट्री में आइए।
हम्म।
जैसे कि आ भी रहे न्यू कमर्स, बहुत अच्छा अच्छा काम कर रहे हैं, नो डाउट।
बिल्कुल। बिल्कुल। हम्म हम्म।
लेकिन आपका सवाल दूसरा था, इसलिए मैंने सवाल का जवाब ये दिया कि इनसिक्योरिटी नाम की मेरे अंदर कोई चीज़ नहीं है इस चीज़ को लेकर कि मुझे किसी से कंपटीशन करना है।
बिल्कुल।
कंपटीशन नाम की कोई चीज़ नहीं है। मैं अपने आप को इम्प्रूव कर रहा हूँ, करता रहूँगा जब तक लगेगा कर सकता हूँ, मैं करता रहूँगा। मुझे किसी से कोई जेलस नहीं है, मुझे किसी से कोई कंपटीशन नहीं।
नहीं बिल्कुल, बल्कि मैं भी कहूँगी कि आप एक जनरेशन को अभी तक एक you know present कर रहे हैं स्क्रीन पे।
हम्म
और पर्सनली अगर मुझे जो आपके बारे में अच्छी लगती है, जो मैंने आपके कई वीडियोस देखे हैं, चाहे वो फैंस के साथ हो, चाहे फिर आपके जो को स्टार्स के साथ हैं, इस मुकाम पे होने के बावजूद you know you don't treat like a boss, you treat like a guy.
हम्म hmm
तो जो पर्सनली जो मुझे आपकी ये चीज़ जो अच्छी लगी है।
बिल्कुल।
तो संजू जी, कई सारे आर्टिस्ट जो हैं, बच्चे जो होते हैं इस इंडस्ट्री में आना चाहते हैं, उन्हें एक सही आ, मैं कहूँगी राह नहीं मिल पाती है, उनका एक माइंडसेट नहीं हो पाता है, तो उनके लिए आप क्या कुछ कहना चाहेंगे?
देखिए, न्यू कमर्स के लिए मैं ये बोलना चाहूँगा कि जहाँ तक बात राह की है, बहुत सारे लोग हमसे भी बोलते हैं, इंस्टाग्राम चैट पे मैसेज कर देते हैं या कहीं से व्हाट्सअप नंबर निकाल के मैसेज कर देते हैं कि सर हमें इस लाइन में आना है, हमें क्या करना होगा।
हम्म हम्म
तो मैं यही राय देता हूँ कि देखिए, आप पहले तो आना किस लिए चाह रहे हैं ये बताइए।
हम्म
कुछ लोग ना आरती इस लाइन में ना सिर्फ
इंजॉयमेंट,
इंजॉयमेंट और फॉलोअर्स बढ़ाने के लिए आना चाहते हैं, जो कि ना मुझे बहुत ही बुरी बात लगती है कि मतलब देखिए, जब हम लोग इस लाइन में आए थे तो हम लोग इसलिए आए थे कि हमें लगा कि हम उत्तराखंड के लिए कुछ कर सकते हैं और हमें लगा कि हमारे अंदर थोड़ी बहुत स्किल्स हैं डांसिंग और एक्टिंग को लेकर, तो हम उसको अपने आप को एक्सप्लोर करते हैं, एक एक्सपोजर मिलेगा कैमरे के आगे।
बिल्कुल बिल्कुल।
लेकिन न्यू कमर्स का कुछ लोगों का ये माइंडसेट है कि इंडस्ट्री में चलते हैं, कुछ गाने करेंगे, कुछ पॉपुलैरिटी बटोरेंगे, लोगों से कांटेक्ट होगा, फॉलोअर्स बढ़ेंगे एंड उसके बाद लगेगा कि कुछ अच्छा हो रहा है तो कंटिन्यू करेंगे, नहीं हो रहा तो अपनी जॉब कर लेंगे और फिर रील्स बना के अपने फॉलोअर्स बढ़ाते रहेंगे।
हम्म।
देखिए, मेरी नज़र में फॉलोअर्स, आरती अगर मैं आपको एक्चुअल बताऊँ ना, फॉलोअर का मतलब आप भी समझदार हैं, आप भी समझती होंगी। <laughs> फॉलोअर का मतलब होता है जो हमें फॉलो करते हैं, जैसा हम पहने, जैसा हम करें, जैसा हम बोलें, जैसा हम स्टाइल दिखाएं, वो वैसा ही फॉलो करें।
हाँ जी। हम्म। हम्म। हम्म।
एक्चुअल फॉलोअर्स वो होते हैं, जैसे महात्मा गांधी जी के फॉलोअर्स थे, जब उन्होंने, हाँ, उन्होंने जो अब हमारी भारत छोड़ो आंदोलन या फिर और, और जो उन्होंने ऑर्गेनाइजेशन क्रिएट करे, अपनी एक यात्राएं निकाली,
हम्म हम्म हम्म। उनके थॉट्स पे चलना। हम्म हम्म।
लोग उनका अनुसरण कर रहे थे, दे वर फॉलोअर्स, वो फॉलो कर रहे थे उनको। गांधी जी कुछ भी करें वो पीछे खड़े रहेंगे, ये फॉलोअर्स होते हैं। इंस्टाग्राम के फॉलोअर्स, मैं समझता हूँ ये फॉलोअर्स,
आपके लोग तो ऐसे होंगे, खोलो मेरी आईडी, फॉलो करो मुझे।
हाँ, ये फॉलोअर्स नहीं है, लेकिन न्यू कमर्स मुझे लगता है कि फॉलोअर्स पे ही ज़्यादा ध्यान दे रहे हैं कि फॉलोअर्स कैसे बढ़ेंगे। देखिए ठीक है, आप अच्छी क्रिएटिविटी दिखाइए, फॉलोअर्स बढ़ेंगे।
बिल्कुल बिल्कुल।
एक फॉलोअर्स ऐसे होते हैं जो कि मेरे हैं दो तीन, सिर्फ दो तीन बोल रहा हूँ मैं आपको। हम लोग एक करोड़ से भी ऊपर हैं, लेकिन मैं सिर्फ दो तीन लोगों का नाम ले रहा हूँ। नाम मतलब मैं काउंट कर रहा हूँ कि दो तीन लोग ही ऐसे हैं जो मेरे डाई हार्ट फैन हैं।
काउंट। हम्म।
मैं कुछ भी करूँ वो मेरे लिए खड़े रहेंगे।
<laughs>
बाकी सब सिर्फ हमारे काम को पसंद करते हैं।
हम्म।
और फॉलोअर्स नाम की जो एक डेफिनेशन है वो फॉलोअर्स एक्चुअल फॉलोअर्स नहीं होते हैं। कभी आप उनको मिल भी जाओगे ना, वो आपको नहीं पहचानेंगे।
हम्म।
चलो हमें पहचान लेंगे क्योंकि हम इतने सालों से दिख रहे हैं, लेकिन जो न्यू कमर्स है और उनकी फॉलोइंग लिस्ट में जो लोग जुड़ रहे हैं, फॉलोअर्स बन रहे हैं, जब वो उनको मिलेंगे ना वो उनको नहीं पहचानेंगे, क्योंकि ये तुक्के वाला फॉलो है।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
किसी की रील अच्छी लगी फॉलो कर दिया कि यार ये अच्छा कंटेंट बनाता है, कल को हम भी इसके साउंड पे रील बनाएंगे, हम भी फेमस हो जाएंगे।
हम्म, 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 हम्म।
ये लाइफ नहीं है। तो मैं न्यू कमर्स के लिए ये बोलना चाहूँगा, आ रहे हैं तैयारी के साथ आइए। और एक चीज़ मैं बोलना चाहूँगा, हमारी इंडस्ट्री में उतना, उतना पैसा नहीं है, और अगर आप आना चाहते हैं तो एटलीस्ट पैसे के लिए तो मत आइए।
बिल्कुल।
अगर आप अच्छा काम करना चाहते हैं, अपनी स्किल्स को लोगों तक पहुंचाना चाहते हैं, क्या पता उसके बाद जब आपकी स्किल्स लोगों तक पहुंचे, क्या पता आपको कहीं और से ऑफर आने शुरू हो जाए, तो वो बात अलग है।
हम्म, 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 हम्म,
लेकिन अगर आप पैसे कमाने के लिए इंडस्ट्री में आना चाहते हैं तो मैं बोलूँगा कि मत आइए, अच्छे से जॉब करिए, अच्छे से पढ़ाई करिए। और अगर आप अपनी स्किल्स दिखाने के लिए आना चाहते हैं, जैसे कि जो कि हमने सोचा था, तो उसके लिए मोस्ट welcome है, तैयारी के साथ आइए। और एक साल, दो साल, तीन साल नहीं, पन्नू गोसाई भाई ने बीस इक्कीस साल दिए, मैंने अट्ठारह साल दिए। मेरे से नीचे हमारा छोटा भाई है अजय सोलंकी, उसने भी चौदह पंद्रह साल दे दिए। ये एक पीरियड होता है आपकी लाइफ का। दो तीन साल का टाइम आपने किसी को दिया, मैं नहीं समझता। मैं कभी भी प्रोफेशनल एक्टर या एक्ट्रेस की कैटेगरी में उन लोगों को कभी नहीं जोड़ूंगा जो दो तीन साल काम करेंगे। मैं चाहूँगा कि आप लोग आइए, ईमानदारी से काम करिए, बेहतरीन काम करिए, अपना समय दीजिए उत्तराखंड को, क्योंकि अगर हर इंसान यही सोचकर उत्तराखंड की इंडस्ट्री को छोड़कर जाता रहेगा कि यहाँ कुछ नहीं है, तो यहाँ कौन काम करेगा?
हम्म।
यहाँ कोई काम नहीं करेगा।
बिल्कुल, बिल्कुल।
लेकिन अगर हमने यहाँ इतने साल काम किया है तो हमने भी कुछ ना कुछ सोच के ही काम किया होगा। तो मैं ये मानता हूँ कि अगर आप अपनी स्किल्स दिखाना चाहते हैं, देवभूमि उत्तराखंड के लिए कुछ करना चाहते हैं, अपनी बोली भाषा के लिए कुछ करना चाहते हैं, तो तो मोस्ट welcome.
बिल्कुल, बिल्कुल। हम्म। हाल ही में आपका प्यारी निर्मला सॉन्ग रिलीज हुआ, जिसे दर्शकों से काफ़ी अच्छा रिस्पांस मिल रहा है। हर दूसरी वीडियो में, सोशल मीडिया की हर दूसरी वीडियो में ये गीत जो है देखने को मिल रहा है, तो इस रिस्पांस को आप क्या कुछ कहना चाहेंगे?
देखिए, जब मैंने वो सॉन्ग सुना था, बहुत ही बेहतरीन सॉन्ग था और कंपोजिशन बहुत स्वीट है उसकी, बहुत मेलोडियस है, ज़्यादा चीखा चिल्ली नहीं है उसमें, तो म्यूज़िक भी बड़ा स्मूथ है।
हम्म। हम्म, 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 हम्म।
और ये जो शब्द है कि दिल्ली ले जालू तो घुमोलू, ये ये काफ़ी लोगों ने अपने आप को कनेक्ट किया इस सॉन्ग से, क्योंकि बहुत सारी हमारी जो आ, <clears throat> माताएं हैं, बहनें हैं, भाभी लोग हैं, ये सब जो गांव में रहते हैं, हाँ, जिनके हस्बैंड दिल्ली रहते हैं, जो उनको दिल्ली ले जाना चाहते हैं, लेकिन वो अपनी कुटुंबदारी की वजह से, अपनी खेती की तरफ से वो वहाँ नहीं जा सकते दिल्ली, सब कुछ छोड़ना पड़ जाएगा।
हाँ हाँ हाँ। रिलेट करते हैं। बिल्कुल बिल्कुल। हम्म हम्म।
और कहीं ना कहीं देखिए ना आप, कहीं ना कहीं जो हमारी पहाड़ की नारी हैं, जो फीमेल्स हैं, उन्होंने ही संस्कृति को बचा रखा है, क्योंकि सारे जेंट्स, सारे मेल तो चले गए जॉब करने के लिए देश विदेश या नीचे दिल्ली, और बाकी सब लोग अपने घर को वहाँ पर ध्यान रख रही हैं।
हम्म हम्म। बचा रखा है, बिल्कुल बिल्कुल। देश विदेश, हाँ। हम्म हम्म।
तो कहीं ना कहीं उन लोगों ने वो बचा रखी चीज़ें, तो उन लोगों ने अपने आप को बड़ा रिलेट किया उस सॉन्ग से। और मुझे सौरभ ने गाया, शिवानी ने गाया, बहुत बेहतरीन था, सूरज ने डायरेक्शन करा उसमें, खुशी मेरे संग हीरोइन में थी, बहुत प्यारा सॉन्ग लगा मुझे।
जी जी। जी।
उसी समय मुझे आभास हो गया था कि ये चीज़ें जो लाइंस हैं, ये कैची लाइंस हैं, जा सकती हैं। और इंस्टाग्राम रील्स पर वो ट्रेंडिंग में आया, तो जो प्रोड्यूसर हैं हमारे विजय भट्ट जी, उन्होंने का मैसेज मैसेज आया कि ट्रेंडिंग में हमारी रील चल रही है। तो मैंने कहा गॉड ब्लेस यू सर.
बिल्कुल।
तो उन्होंने बोला कि आप सबकी मेहनत है। तो ये सभी सभी लोगों की मेहनत है कि ऐसा हुआ तो बहुत, हाँ, कुछ सॉन्ग अच्छे आते रहते हैं टाइम टू टाइम, तो हमें भी अच्छा लगता है कि चलो ठीक है, हमारी मेहनत रंग ला रही है, लोग लोग देखना पसंद कर रहे हैं, सुनना पसंद कर रहे हैं।
पूरी टीम की। संजू जी, नए साल का आगाज़ हो चुका है और हर कोई न्यू ईयर की स्टार्टिंग में you know एक रिजोल्यूशन रखता है, तो आपका ऐसा कौन सा रिजोल्यूशन जो आप इस पूरे साल में जो है उसे अमल करने वाले हैं?
देखिए, सबसे पहले जैसा कि आप जानते हैं कि मैं मैं शादीशुदा होने वाला हूँ।
शादी।
मैं शादीशुदा होने वाला हूँ 2023 में। सबसे पहला तो मेरा टारगेट भी यही रहेगा और मेरा इम्प्लीमेंटेशन भी यही रहेगा कि मैं आ, मैं अच्छा हस्बैंड साबित हूँ, क्योंकि आ, इस समय जो प्रायोरिटी है वो इस बात की है, क्योंकि मैं इतने सालों से उत्तराखंड के लिए काम कर रहा हूँ, पूरी जद्दोजहद के साथ काम कर रहा हूँ, वो मैं कर रहा हूँ और वो मैं करता भी रहूँगा, उसमें कभी चेंजेस नहीं आएंगे।
बिल्कुल। ओके। हम्म। जी।
उल्टा उसमें आपको ज़्यादा मेहनत दिखने वाली है, कम नहीं दिखेगी कभी भी। लेकिन जो लाइफ का एक दूसरा एस्पेक्ट होता है, दूसरा नज़रिया होता है, दूसरा पहलू होता है, वो होता है आपकी गृहस्थ लाइफ का।
हम्म हम्म।
तो अब जब मैं सोचता हूँ कि मेरी होने वाली वाइफ शिवानी जब मुझसे जुड़ेंगी, तो मैं मैं समझता हूँ कि मैं उनके लिए अच्छा हस्बैंड साबित हूँ और अपने इन लॉज के लिए, अपनी फैमिली के लिए, जो मेरी मेरी साइड की फैमिली है, मैं सभी के लिए बहुत अच्छा साबित हूँ। और मैं उत्तराखंड के लिए भी बहुत कुछ अच्छा कर पाऊँ, अच्छी फिल्म्स कर पाऊँ। मेरे पास एक दो फिल्म्स के ऑफ़र हैं, मैं अभी उसको डिस्क्लोज़ नहीं करना चाहूँगा, और उनको करूँ, अच्छे अपनी फ़ैन फॉलोइंग को और ज़्यादा बढ़ाने की कोशिश करूँ।
ओके।
जो लोग मुझे या मेरे काम को पसंद नहीं करते हैं, मैं उनके दिलों में भी अपनी एक जगह बनाऊँ। और क्योंकि टारगेट हमेशा ये होना चाहिए।
बिल्कुल।
देखिए, जो पसंद करते हैं वो तो सर आंखों पर बिठाते हैं, वो तो बहुत प्यार करते हैं, वो तो ऐसे ऐसे कॉम्प्लीमेंट देते हैं कि क्या ही बोलें।
हम्म।
लेकिन कुछ आ, <clears throat> कुछ कैटेगरीज ऐसी भी होती हैं जो हमारे काम को डिसलाइक करती है, जो हमें पसंद नहीं करती।
बिल्कुल।
तो मैं हमेशा से मेरा टारगेट रहता है कि मैं उन लोगों को, उन दर्शकों को भी अपनी फ़ैन फॉलोइंग में शामिल कर सकूं, अपनी अच्छी परफॉर्मेंस के साथ, अपनी अच्छी बातों के साथ, अपने अच्छे बिहेव के साथ मैं उनको कर सकूं। और जो अनदर हैंड मेरी शादीशुदा लाइफ होगी भगवान के आशीर्वाद से, तो मैं माँ धारी देवी से आशीर्वाद मांगता हूँ माँ कि मैं कुछ अच्छा कर पाऊँ अपनी लाइफ में, क्योंकि मैं आ, वो लाइफ भी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर वो लाइफ बहुत अच्छी चलेगी ना तो ये लाइफ मैं बहुत अच्छी चलाऊँगा, और अगर उस लाइफ में दिक्कत आई तो ये लाइफ में भी दिक्कत आने वाली है।
बिल्कुल। ज़रूरी है। ये लाइफ तो हाँ जी।
तो I hope कि मैं 2023 में बहुत कुछ अच्छा कर पाऊँ और आप लोगों को अच्छे ढंग से एंटरटेन कर पाऊँ।
तो आगे हमारे दर्शकों को बताइए कि आप अब कौन से नए प्रोजेक्ट्स में नजर आने वाले हैं?
<clears throat> देखिए, दो फिल्म्स को लेकर मेरी बातचीत चल रही है, आ, लेकिन अभी हमारा शूटिंग शेड्यूल डिस्कस नहीं हुआ है, और हो सकता है वो शादी के बाद हो, हो सकता है वो शादी से पहले भी हो।
हम्म। हम्म। ओके।
और रही बात जहाँ तक कि वीडियो सॉन्ग्स की, तो आ, अभी जो रिसेंटली हमने प्रोजेक्ट किया दो दिन पहले, तो एक मशक बिन स्टूडियोज़ पे एक सॉन्ग आने वाला है हमारा, जिसमें स्टार कास्ट में अजय सोलंकी, मैं और नताशा शाह और माही रावत, हम चार लोगों का उसमें पेयर है, और मनोज सामंत सिंगर है, और डायरेक्शन में सोहन चौहान है हमारा छोटा भाई, और कोरियोग्राफी में सैंडी गुसाई है हमारा छोटा भाई, तो डीओपी में शुभम केंद्र है।
हम्म। ओके।
तो बहुत बड़ी टीम थी हमारी और बहुत अच्छा शूट हुआ है। I hope आपको वो वीडियो सॉन्ग बहुत पसंद आने वाला है, बहुत जल्दी रिलीज़ हो जाएगा। और बाकी सॉन्ग्स का तो कभी-कभी हमें खुद नहीं पता होता है कि कब कौन सा सॉन्ग आ गया या कौन सा आने वाला है या किस शूटिंग की हमें कॉल आने वाली है, ये हमें पता नहीं चल पाता है।
हम्म हम्म।
पर यह है, टारगेट बस इतना रहता है कि जिसने भी हमें बड़ी उम्मीद से लिया है अपने प्रोजेक्ट में, हम उसको मतलब एज अ परफॉर्मर तो कम से कम उसको अच्छी परफॉर्मेंस करके दें।
हम्म।
उसके बाद गाना हिट होगा, सुपर हिट होगा या फ्लॉप होगा, ये ये हमारा जोन नहीं है, ये हमारी किस्मत है, उनकी किस्मत है।
वो तो हम्म हम्म बिल्कुल।
काम अच्छा होना चाहिए, वो हम हमेशा करने की कोशिश करते हैं। तो 2023 में आपको अच्छे ढंग से एंटरटेन करेंगे।
ओके संजू जी, जाते जाते आप अपने फैंस को क्या कुछ मैसेज देना चाहेंगे?
फैंस को यही मैसेज दूंगा, देखिए आप लोगों ने मुझे पिछले 18 सालों में बहुत ज़्यादा बेशुमार प्यार दिया है। शायद ही किसी कलाकार को इतना प्यार दिया हो उत्तराखंड में, ये बात मैं दावे से बोल सकता हूँ, क्योंकि मुझे मैंने महसूस किया है उस प्यार को, उस एप्रिसिएशन को, उस बूस्टिंग को मैंने महसूस किया है कि जो लोग आप मेरे लिए करते हैं। और मैं चाहूँगा कि मेरा साथ दीजिएगा, मैं कभी आपको निराश नहीं करूंगा। अपनी परफॉर्मेंस से तो कम से कम निराश नहीं करूंगा। हो सकता है आ, कोई सॉन्ग थोड़ा कम चले या उसके लिरिक्स उतने अच्छे ना हो, कंपोजिशन उतनी अच्छी ना हो, वो एक अलग मैटर हो सकता है।
हम्म।
लेकिन मैं आप लोगों से ये बोलना चाहूँगा, और मैं तो <clears throat> सबसे पहले शुक्रिया ही अदा करना चाहूँगा कि धन्यवाद अदा करना चाहूँगा कि आप लोगों ने मुझे 18 साल सर आंखों में बिठाया है, मुझे मेरे स्किल्स को आप लोगों ने एक्सेप्ट किया है और मुझे बहुत अच्छे अच्छे कॉम्प्लीमेंट्स दिए हैं, और मैं कभी आपको निराश नहीं करूँगा। आप भी मेरे संग अपना जो सपोर्ट होता है बनाए रखिएगा, क्योंकि हम लोग सिर्फ मेहनत कर सकते हैं, उसमें आपका सपोर्ट लगते ही एड ऑन होते के साथ ही वो बहुत आगे चला जाता है। और फिर उससे क्या होता है, उससे एक आपको एक लॉजिक दिखाता हूँ। उससे जब यूट्यूब रिवेन्यू जनरेट होते हैं तो हमारे प्रोड्यूसर्स को वो पैसा सारा वापस रिटर्न में आता है, और उसके बाद हमारे प्रोड्यूसर्स दोबारा से किसी प्रोजेक्ट को बनाने में सफल साबित होते हैं।
बिल्कुल।
तो हम लोग देखिए, आप लोगों को पता है जैसा कि डाटा एमबी जो हम लोग यूज़ करते हैं वो इतनी महंगी नहीं है, अब तो बहुत सस्ती हो चुकी है।
हाँ।
तो आप लोगों ने क्या करना है, सिर्फ एक सॉन्ग को देखना है। ऐसा अगर हम लोग अगर सपोज कीजिए अगर हम लोग एक करोड़ बीस लाख के आसपास, एक करोड़ सोलह लाख के आसपास हम लोग सब लोग हैं, पूरे उत्तराखंडी लोग, अगर हर बंदा वो सॉन्ग देख ले तो हर गाने पर एक करोड़ व्यूज़ आएंगे ही आएंगे।
बिल्कुल बिल्कुल।
यानी कि आप लगा लीजिए कि मतलब बहुत बड़ी बात होगी हमारे लिए कि इतने व्यूज़ आ रहे हैं। उससे प्रोड्यूसर्स को पैसे वापस आएंगे तो प्रोड्यूसर्स को भी बूस्ट मिलेगा, वो दोबारा से प्रोजेक्ट बनाएंगे और अच्छे प्रोजेक्ट बनाएंगे, आप और ज़्यादा एंटरटेन होंगे।
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म।
तो मैं बस ये चाहूँगा कि हम लोग मेहनत कर रहे हैं, आप लोग इतना सपोर्ट तो कर ही सकते हैं, इतना सपोर्ट ज़रूर करिएगा। और कोई गाना पसंद आता है तो उसको आप अपने दोस्तों तक शेयर करेंगे तो उनको भी अच्छा लगेगा। और कोई कभी कभी किसी गाने से अपने आप को रिलेट करता है, कनेक्ट करता है, तो वो भी उसको और अच्छा लगता है। तो हम लोग एंटरटेन दे रहे हैं, आपको एंटरटेनमेंट दे रहे हैं, आप लोग थोड़ा सा सपोर्ट कीजिए। मुझे क्या, और भी जो अच्छे कलाकार हैं जो बहुत बेहतरीन काम कर रहे हैं उन सबको सपोर्ट कीजिए, और उसके बाद आपको और बेहतरीन कंपोजिशंस, बेहतरीन वीडियो सॉन्ग्स देखने को मिलते रहेंगे। इसी के साथ मैं आप सभी लोगों को ढेर सारा प्यार देना चाहता हूँ और ये बोलना चाहता हूँ कि जितने लोग मुझे पसंद करते हैं और जितने लोग मुझे पसंद नहीं भी करते हैं, उन सभी के ऊपर मैं चाहूँगा कि माँ धारी देवी अपना आशीर्वाद बनाए रखें और हम सब लोग अपने अपने क्षेत्र में बहुत प्रोग्रेस करें, ईमानदारी से आगे बढ़ें, अपने माँ बाप से प्यार करें, इज्जत करें, अपने पितरों का ख्याल रखें, उनको समय समय पर पूजा पूजा दें, अपने इष्ट देवी देवताओं, कुल देवी देवताओं की पूजा करें, जो कि मैं बहुत मानता हूँ इस चीज़ को, क्योंकि ये आशीर्वाद बहुत ज़रूरी है। मेहनत इस दुनिया में सभी लोग कर रहे हैं, लेकिन सफल कुछ ही लोग हो पाते हैं क्योंकि उनके ऊपर आशीर्वाद होता है।
बिल्कुल।
तो मैं चाहूँगा आप लोग मेरी इस बात पर गौर कीजिएगा। लव you all, जय उत्तराखंड, जय धारी देवी माँ।
Thank you Sanjay Silodi ji, हमारे साथ बने रहने के लिए, हमारे साथ इतनी अच्छी अच्छी बातें करने के लिए। होप आप यूं ही आगे बढ़ते रहें और लोगों का साथ आपके साथ यूं ही बना रहे। तो ये थे हमारे साथ उत्तराखंड के बेहद ही मशहूर अभिनेता संजू सिलोड़ी, जिन्होंने हमसे कई सारी बातें शेयर करी। इनसे बात करके मुझे तो बेहद मजा आया। आपको हमारी ये बातचीत कैसे लगी कमेंट कर जरूर बताइएगा। ऐसी कई हस्तियों से आपकी कराएंगे मुलाकात, तब तक के लिए बने रहिए Hillywood News के साथ।